यस डियर स्टूडेंट्स, हमारा एक ये जो मैंने आपसे कहा था अभी लास्ट वीडियो में कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी थे। एक्चुअली Work and Time अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। Linear Equation में भी इसके दो क्वेश्चन हैं, ठीक है, और यहाँ Quadratic Equation में भी हैं, ठीक है। तो कैसे हम इसको करते हैं, कैसे हम समझते हैं, वो हमें देखना है ज़रा, ठीक है। ये हमारा चैनल है स्टडी पॉइंट ऑनलाइन, ये हमारा फेसबुक पेज है स्टडी पॉइंट सेंटर, और it is our website study hyphen point dot com. अगर आप यहाँ विजिट करेंगे तो आपको कुछ और अच्छी रिलेटेड जानकारी मिलेंगी, कुछ वीडियोस मिलेंगे, कुछ और असाइनमेंट्स वर्कशीट्स मिलेंगी। डिफरेंट एग्जाम्स के लिए, डिफरेंट क्लासेस के लिए, डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए आपको यहाँ पे हेल्पफुल मटेरियल मिल सकता है। आप सब्सक्राइब करते रहिए, मुझे फीडबैक देते रहिए, मैसेज करते रहिए। अगर आपको डिफरेंट क्वेश्चंस भी पूछने हैं, आपके स्कूल के एग्जाम्स में आए हों, किसी और बुक से हों, हेल्पिंग बुक से हों, सैम्पल पेपर से हों, तो आप पूछ सकते हैं। हम अभी इसमें सैम्पल पेपर्स भी अपलोड करेंगे, कुछ पिछले प्रीवियस पेपर्स भी अपलोड करेंगे, वो भी डिस्कस करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे चैप्टर वाइज, अच्छा पेपर के A B C D sections को हम डिस्कस करेंगे। तो आप प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए, दूसरों को शेयर करते रहिए। जितना आप फीडबैक देंगे मुझे भी थोड़ा सा एनर्जी मिलती है। Thank you so much. Yes please, अब हम बात करते हैं बेटे Work and Time की। चलो Work and Time होता क्या है ना, चलो देखते हैं एक्चुअली क्या है बेटे Work and Time. यस, हम एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, फिर वहीं से आपको समझाते हैं कि किस तरह से आप क्वेश्चंस करेंगे। क्या क्वेश्चन है बाद में देखते हैं, पहले टॉपिक देखते हैं ना। What is Work and Time. Suppose करो हम यहाँ से कहते हैं कि एक हमारे पास बंदा है ए, ठीक है, a person A finish a work, finish a work in suppose करिए बेटे टू डेज, ठीक है। And there is another person B finish a work in three days, in three days. आपसे क्वेश्चन कहता है बोथ वर्किंग टुगेदर, अगर दोनों एक साथ काम करें, in how many days they can do the same job. तो होता क्या है, हमारा जहन तो ये कह रहा है बेटे, सीधा सा आता है दिमाग में तो कि भाई two plus three is five days, अगर दोनों को एक साथ लगाया जाए तो फाइव डेज में, ये सिंपल सा आता है। आप लोगों ने पढ़ रखा है तो आपको नहीं आ रहा, आप कह रहे हो नहीं सर ऐसा नहीं होता है, तो ठीक है अभी देख लेते हैं। मैं तो यही सोचता था पहले जब बचपन में ना, जब मैं छोटा सा था, हाँ, और मैं झूठ थोड़ा ही बोलता हूँ, मैं सच बोलता हूँ जी। तो खैर, तो ए प्लस बी कितना हो गया बेटे फाइव डेज। बट ऐसे नहीं होता है। जब ए अकेला दो दिन में कर रहा था तो जब उसके साथ किसी ने हेल्प करी तो दो से कम लगने चाहिए थे दिन, आप कह रहे हो फाइव डेज जी। तो अब कैसे होता है अब देखिए, एक्चुअली क्या है, वर्क और टाइम एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स होते हैं। कैसे रेसिप्रोकल होते हैं? अगर मैं आपसे कह रहा हूँ कि वन वर्क है ना, आप कोई काम दो दिन में कर रहे हैं, कितने दिन में? You are finishing in two days. तो सिंपली आप कह सकते हो वन डे वर्क है ना, वन बाई टू। अगर आप दो दिन में कंप्लीट वर्क करते हैं तो सीधी सी बात एक दिन में आप आधा करते होंगे। या अगर मैं आपसे कहूँ कि आप एक वर्क जो है तीन दिन में कर रहे हैं, कितने दिन में? तो आप एक दिन में सीधी सी बात वन बाई थ्री वर्क कर रहे होंगे। तो अगर आपको कंप्लीट वर्क मिल रहा है तो आप वन डे का निकाल सकते हैं। इसका उल्टा अगर मैं आपसे ये कहूँ कि भाई सपोज करो आपका जो वन डे वर्क है वो वन बाई टेन है, आप टेंथ पार्ट कर पा रहे हो, दसवां हिस्सा कर पा रहे हो, तो आपको पूरा काम जो आप कर पाओगे उसको दस दिन लगेंगे। कितने दिन लगेंगे? दस दिन। यस और नो। तो अगर आपके पास फुल वर्क है तो आप वन डे वर्क निकाल सकते हो। इसका उल्टा अगर आपके पास वन डे वर्क है तो आप फुल वर्क निकाल सकते हो। दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल। तो अब हम यहाँ देखते हैं कि भाई ए और बी हमारे पास क्या था। ए हमसे कह रहा था दो दिन में करूँगा मैं काम, और बी हमसे कह रहा था तीन दिन में करूँगा। इसे समझने की कोशिश करते हैं। सपोज करो ये हमारी वॉल है, है ना बेटा, इसको ए भी पेंट कर रहा है और ये हमारी वॉल है, इसको बी भी पेंट कर रहा है ना, दोनों कलर कर रहे हैं। तो अगर ए करता है तो वो दो दिन में करता है, मान लो उसने एक दिन में इतना किया और फिर इतना कर दिया, और जो बी करता है वो तीन दिन में करता है, पहले इतना करता है फिर इतना करता है फिर इतना करता है। अब हमने दोनों को एक साथ लगा दिया, ठीक है, सेम वॉल पे दोनों को हमने कहा चलो भाई काम करो। तो सीधी सी बात है ए ने हाफ कर दिया होगा, है ना भाई, कितना हाफ ए ने किया और वन थर्ड जो है वो बी ने कर दिया होगा। तो अब आप ये कह सकते हो कि A plus B one day work, one day work, one day work कितना हो गया बेटे, one by two plus one by three, L C M आएगा बेटे सिक्स, थ्री वन जा थ्री प्लस टू वन जा टू, ये हो गया फाइव बाई सिक्स। अभी मैंने आपसे क्या कहा बेटे, अगर आप वन डे वर्क निकाल सकते हैं तो वन वर्क भी निकाल सकते हैं, जस्ट रेसिप्रोकल होता है। तो फाइव बाई सिक्स का reciprocal six by five, six by five का मतलब वन पॉइंट टू समथिंग डेज है ना। तो जैसा मैंने आपसे कहा था कि अगर ए दो दिन में कर रहा है तो दोनों मिलके तो दो से भी कम, लाइक वन पॉइंट समथिंग। तो ये हमारा काम होता है। तो हम Work and Time वाले क्वेश्चंस को डायरेक्ट बेटा ऐड ना करके टू प्लस थ्री फाइव उसको वन डे में ऐड करते हैं। अगर वर्क हमारा डेज में है तो डे में करते हैं, आवर्स में है तो आवर्स में करते हैं, मिनट्स में है तो मिनट्स में करते हैं, मिनट्स में है तो मंथ में है तो मंथ में करते हैं। वन में कन्वर्ट करके ऐड करते हैं, फिर सॉल्व करते हैं। देखिए अब क्वेश्चन क्या है।
एक ही क्वेश्चन है Work and Time पे, बट अच्छा है। आपसे क्या कह रहा है बेटे, एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर 9 है ना, एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर 9 जी बेटे, टू वाटर टेप्स टुगेदर है ना, एक वाटर टेप ये है बेटे फर्स्ट और एक वाटर टेप ये है बेटे second. Together can fill a tank, एक टेप ये हमारा फिल कर रहा है टैंक को, एक ये फिल कर रहा है। Together can fill in the nine into three by eight hours, तो एट नाइन जा सेवेंटी टू, थ्री सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव बाई एट आवर्स में ये टैंक को फिल करते हैं दोनों, ठीक है, दोनों टेप। आपसे कह रहा है the tape of larger diameter है ना, सपोज करो आपके पास एक टेप जो है वो बड़े डायमीटर की है, उसमें पानी ज़्यादा आता है, एक जो छोटी टेप है बेटे उसमें डायमीटर छोटा है, उसमें पानी कम आता है। ये आपका टैंक है, ठीक है, दोनों मिलके 75 बाई एट आवर्स में इस टैंक को फिल कर रहे हैं। The tape of the larger diameter takes 10 hour less than the smaller one. अगर ये वाली जो है ये 10 घंटे कम लेती है, 10 आवर लेस, ठीक है। तो आप सपोज करो अगर ये एक्स आवर्स लेती होगी बेटा to fill the tank alone, तो इसका टाइम कितना लगा बेटे, x minus ten hours. Yes, one fill the tank, find the time in which each tap can separately fill the tank. बस ये हमारे पास है। तो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, लेट, ठीक है बेटे, स्मॉल टैप जी, fill the tank, fill the tank alone, है ना, कितने आवर्स, एक्स आवर्स, ठीक है, ये हमारे पास है। और so larger tape, larger tape will take x minus 10 hours. Yes, both tapes together fill the tank, ठीक है बेटा, in 75 by 8 hours. Clear है? तो हमारे पास क्या हुआ, हमने क्या कहा, 1 आवर में चेंज करना है। So both tank, both tapes fill the tank, ठीक है, टुगेदर in in one hour. तो अगर ये बेटे एक्स आवर्स में कंप्लीट फिल करता है तो वन आवर में कितना करेगा बेटे, वन अपॉन एक्स, है ना। अच्छा बेटे अगर ये एक्स माइनस टेन आवर्स में फिल करता है तो वन आवर में कितना करेगा, one upon x minus ten. और ये बेटे दोनों मिलके सेवेंटी फाइव बाई एट आवर्स में फिल करते हैं तो ये फिल करेंगे बेटे एट बाई सेवेंटी फाइव। समझ में आ रहा है हम क्या कह रहे हैं, अगर सपोज करो स्मॉल टैप पाँच घंटे में फिल करते हैं तो एक घंटे में कितना करेगा, वन बाई फाइव, ठीक है। फिफ्टीन ले लेते हैं ना, फिफ्टीन आवर्स में, तो लार्जर टेप फिफ्टीन माइनस टेन लेगा, सपोज करो फाइव आवर्स, तो इसको कितने लेंगे कि वन बाई फाइव, तो दोनों कितने एक घंटे में कितना भरेंगे, one by fifteen plus one by five, ऐसे करेंगे। तो both taps fill the tank together in one hour, one upon x plus one upon x minus ten, together कितना था सेवेंटी फाइव बाई, तो एक घंटे में कितना होगा एट बाई सेवन। बस ये इक्वेशन है, सॉल्व कर दीजिए। एलसीएम लीजिए बेटे, एलसीएम क्या आएगा बेटे, x into x minus ten x, है ना। अच्छा यहाँ क्या आएगा बेटे, एक्स माइनस टेन, फिर यहाँ क्या आएगा बेटे, एक्स इज इक्वल्स टू क्या आएगा बेटे, एट बाई सेवेंटी फाइव। ये कितना हो गया बेटे, two x minus ten, multiply किससे करोगे बेटे, सेवेंटी फाइव से। इसको यहाँ ले जाओ, किससे करोगे, x square minus ten x से करो भाई, सेवेंटी फाइव टू जा one fifty x minus seven fifty, इसे मल्टीप्लाई करो एट एक्स स्क्वायर माइनस करो बेटे एट्टी एक्स। यस, सबको एक साइड लेके जाओ, eight x square minus eighty minus one fifty minus two thirty, है ना बेटे, इसको इधर लाओ, plus seven fifty is equals to zero. अब बेटे फैक्टर्स क्या है, क्या कॉमन ले सकते हो आप, कॉमन ले सकते हो बेटे, है ना, आप कॉमन ले सकते हो टू, तो टू कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा, अगर आप टू कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा बेटे फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। अच्छा ये क्या था, eighty minus eighty minus one fifty minus two thirty x, तो टू कॉमन लेंगे तो बेटा कितना आएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन एक्स, और टू कॉमन लेंगे तो कितना आएगा बेटे plus three hundred seventy five is equals to zero. तो आपके पास इक्वेशन आ गई है four x square minus one hundred fifteen x plus three seventy five is equals to zero. बेटे ज़रा चेक करो क्या करोगे, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड के लिए इसको मल्टीप्लाई करते हैं, four into three seventy five, three seventy five के फैक्टर्स क्या हो सकते हैं one hundred twenty five, one hundred twenty five के फैक्टर्स क्या हो सकते हैं ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव। आपको प्लस करके वन हंड्रेड फिफ्टीन चाहिए, वन हंड्रेड फिफ्टीन कैसे हो सकता है, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कितना हो गया बेटे हंड्रेड, और फाइव इंटू थ्री कितना हो गया बेटे फिफ्टीन। यस, ये हमारे फैक्टर्स हैं। तो four x square minus one hundred x है ना बेटे, minus fifteen x plus three hundred seventy five is equals to क्या कॉमन लेंगे बेटे यहाँ से, यहाँ से आप कॉमन ले सकते हैं बेटे फोर एक्स, क्या बचा बेटे एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, क्या कॉमन लेंगे बेटे फिफ्टीन, तो एक्स आ गया, माइनस से बेटे ये साइन आ जाएगा चेंज, फिफ्टीन टू जा थर्टी, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, क्या कॉमन है बेटे एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, क्या रह गया बेटे four x minus fifteen is equals to, तो क्या करेंगे बेटे x is equals to twenty five, इसको क्या करेंगे बेटे four x is equals to fifteen, तो x is equals to fifteen by four, ठीक है। एक्स क्या था बेटे हमारा, हमारा एक्स था बेटे टाइमिंग्स, यस। अब हमारे पास क्या है बेटे लार्जर, हमने ये स्मॉलर टैप का निकाला है, फिफ्टीन बाई फोर जो है बेटे वो आएगा, कितना आ रहा है यानी कि फोर टू जा फोर थ्री जा, है ना, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और कितना रह गया बेटे थ्री फाइव सेवन जा three, three is two seven by four, ठीक है, ये आ रहा है। जबकि हमारा जो वो था ये कि अगर ये हमारा एक्स आवर्स है तो दूसरा जो टेप है वो दस घंटे कम लेगा, तो इससे तो टेन आवर्स हो ही नहीं सकते, क्योंकि तो खुद ही थ्री आवर्स है, तो इससे कम टेन आवर्स लेगा तो माइनस में चला जाएगा, तो ये वाला टाइम पॉसिबल नहीं है, है ना, क्योंकि जो आपका छोटा वाला टेप है वो कम से कम दस घंटे से ज़्यादा टाइम लेना चाहिए, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो आंसर क्या है twenty five. So time taken by small tape, ठीक है बेटे, कितना ट्वेंटी फाइव आवर्स, और बिग टेप है ना बेटे, बिग टेप इससे, ठीक है, बिग टेप जो लेगा बेटे वो दस घंटे कम लेगा, तो ट्वेंटी फाइव माइनस टेन कितना फिफ्टीन आवर्स, ये आंसर है हमारा। यस, गुड बेटा जी। अब हमारे पास एक क्वेश्चन और है इसमें, ये भी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोटा सा है, सीधा सीधा सा। In a class test the sum of Shefali mark, question number five, exercise 4.3 is an another important question. In a class test the sum of Shefali marks in maths and English, ठीक है, Maths एंड इंग्लिश में जो आपके मार्क्स हैं वो थर्टी हैं। तो अब तो जब आपको सम दिया होता है तो आपको समझ में आने लगा होगा कि अगर हम सपोज करेंगे बेटे लेट मार्क्स है ना बेटे इन इंग्लिश एक्स, ठीक है, सो मार्क्स है ना इन Maths कितने हो सकते हैं बेटे थर्टी माइनस एक्स, बिकॉज आपको क्या दिया हुआ है सम दिया हुआ है, sum of marks in maths and English, ठीक है बेटा, इज व्हाट थर्टी। तो आपने यहीं से हमने स्टार्ट कर दिया, let marks in English is x and marks in maths is thirty minus x. आपसे क्या कह रहा है, had she got two more marks in mathematics, Had she got marks in maths, ठीक है, कितना बेटे, 2 मोर मार्क्स इन Maths. तो पहले Maths मार्क्स में, Maths में कितने हैं, 30 माइनस एक्स, तो 30 माइनस एक्स प्लस 2 कितना, 32 minus x, and 3 marks less in English, and marks in English, ठीक है बेटे, 3 लेस इंग्लिश में कितने कंसीडर किए, x, सो एक्स माइनस 3। क्या कह रहा है बेटे, the product of their marks would have been 210, तो this into this given, ठीक है, 32 minus x into x minus 3 is equals to 210। Multiply करिए बेटे, 32x, 32 3 जा कितना होता है बेटे, 96, x x क्या होता है बेटे, square, minus minus plus three x is equals to 210, है ना। एक्स स्क्वायर को पॉजिटिव करिए तो पॉजिटिव हो जाएगा, 32 प्लस 3 35, इस साइड जाएगा बेटे माइनस हो जाएगा, सब कुछ साइड ले जाना है ना, all terms, and 210 plus 96 कितना हो गया बेटे, 210 प्लस 96 करेंगे बेटे तो आपके पास ये प्लस हो जाएगा, पहली बात तो 6 हो जाएगा, है ना, 6 0 9 1 10 हो जाएगा बेटा, ठीक है, और 2 1 3 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 306 इज इक्वल्स टू 0। अब बताओ 306 के फैक्टर्स करिए जो प्लस करके 35 आ जाए, पॉसिबल है कुछ? ओ 306, चलो जी फैक्टराइज करके देखते हैं बेटे। 306 को 2 से आप फैक्टर्स करेंगे तो 2 से कितना आएगा बेटे, 153, है ना। फिर 153 को 3 से कर दीजिए बेटे, 3 5 जा 15, 3 1 जा 3, फिर 351 को कर दीजिए बेटे 3 इंटू सेवनटीन, ये कुछ हो सकता है। आपको चाहिए 35, तो क्या हो सकता है बेटे, 35, हम्म, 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 चलो ये हो गया ना, ये हो गया बेटा 18 और ये हो गया बेटे 17, तो 18 प्लस 17 is equals to 35, ये फैक्टर्स हो सकते हैं। Good. X square minus eighteen x minus seventeen x plus three hundred six is equals to, ये एक्स कॉमन तो क्या बचा बेटे, एक्स माइनस एटीन, माइनस के बेटे 17 कॉमन, क्या बचा बेटे, x minus eighteen is equals to, तो क्या आ जाएगा बेटे, एक्स माइनस एटीन, क्या आ जाएगा बेटे, एक्स माइनस सेवनटीन। क्या बात है, अब तो चलने लगा आपका दिमाग है ना बेटे।
गुड, स्मार्ट होते जा रहे हैं आप लोग। तो x is equals to eighteen, x is equals to seventeen। X eighteen क्या है बेटे, x आपने लिया था मार्क्स इन इंग्लिश, तो Maths में थर्टी माइनस एक्स है ना, तो मार्क्स इन इंग्लिश है ना बेटे, अगर एटीन है तो Maths में जो मार्क्स होंगे बेटे वो थर्टी माइनस एटीन होंगे, यानी कि थर्टी माइनस एटीन यानी कि ट्वेल्व। अच्छा, और अगर आप सेवनटीन लेंगे, इंग्लिश मार्क्स सेवनटीन लेंगे, तो Maths के मार्क्स क्या होंगे, थर्टी माइनस सेवनटीन यानी कि थर्टीन। तो बोथ पॉसिबिलिटीज़ आती है, दोनों आंसर्स हमारे करेक्ट हैं, ठीक है, पॉजिटिव हैं, दोनों पॉसिबिलिटी हो सकते हैं। तो ये आपका बेटा एक अच्छा टॉपिक था जिसमें हमने क्वेश्चन किया है, ठीक है, Work and Time और शेफाली मार्क्स वाला क्वेश्चन। तो आपके पास बेटे तीन टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक अच्छा सा लें। फिर वही कहूँगा आपसे, अगर आपको अच्छा लग रहा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Study point centre Facebook page आप विज़िट कर सकते हैं और हमारी website study point dot com visit कर सकते हैं। शेयर कर सकते हैं, मुझे फीडबैक दे सकते हैं। जो भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स हो, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपको पूछना हो, कोशिश करूँगा कि मैं आपको अच्छे से क्वेश्चंस बता सकूँ। Thank you so much.